नमस्कार, आप देख रहे हैं JK24x7 News का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मेरे साथ मैं हूं संदीप गोयल। आज हम बात करने पहुंचे हैं कुछ ऐसे किसान, ऐसे ज़मींदारों से कि आखिर वो लंबे समय से जिन समस्याओं से किसानों की जो समस्याएं हैं उनसे जूझ रहे हैं और मांग सरकार से यही हो रही है कि कुछ ऐसे कानून जो सरकार बना दे तो फिर कहीं ना कहीं किसानों को राहत मिले। सबसे बड़ी मांग एमएसपी की गारंटी कानून है और उसी को साथ साथ उत्पादक जो बढ़ रहा है लेकिन उसकी जो आय है, जो कमाई है वो नहीं हो पा रही है। इसी को लेकर किसान काफ़ी जो है परेशान है। महंगाई जो है रोज़ाना झेलते हैं, लेकिन जब अपना जो जो खेती बाड़ी से जो उगती वाली फसलें हैं या और जो पदार्थ हैं उनको बेचने जाते हैं तो फिर मूल्य नहीं मिल पाता है। इसी को लेकर हमारे साथ कुछ किसान भाई हैं, कुछ ज़मींदार हैं, हमारे साथ सुरेंद्र बबली जी हैं। सर, आपसे जानना चाहूँगा कैसे कुछ ऐसी मांगे हैं जो आप बार बार कर रहे हैं, किसान कर रहे हैं, लेकिन हो नहीं पा रही है। सबसे बड़ी बात एमएसपी की बात करें तो क्या कुछ चाहते हैं, कैसे इसमें जो है सरकार करे?
देखिए, ज़्यादातर जो आबादी है देश की वो देहात में निवास करती है और अमूमन जो रोज़मर्रा की चीज़ें हैं वो गाँवों से ही आकर किसान पूर्ति करते हैं, लेकिन उसके अनुपात में किसान को लाभ अर्जन नहीं होता।
जी। हम्म, जी।
फसलें हैं वो कई बार बरसात से, सूखा से उसमें नुकसान हो जाता है।
हम्म,
और अब हालात ये है, गोभी है, आलू है, इसकी जो फसल चल रही है वो मुनासिब दाम किसान को नहीं मिल रही।
हम्म,
एक मांग जो चली आ रही है एमएचपीसी की, उसको सरदा-, सरकार जो है वो लिखत में दे दे और उसके रेट डिसाइड कर ले, किसान खुश है।
हम्म, हम्म,
दूसरा एक बीमा योजना है, बार-बार सरकार घोषणा करती है लेकिन वो अमल में नहीं आता।
हम्म,
दूसरा, आप सात सौ बीस रुपये हरियाणा सरकार ने फसल की खेती के लिए लागू किए हैं, इसको और बढ़ा के एक हज़ार रुपया कर दिया जाना चाहिए था।
हम्म,
दूसरा, किसान आयोग और किसान की जो जैसे दुर्घटना में अंग विहीन हो जाता है उसके निर्धारण के भाई उंगली का इतना है, हाथ का इतना है और अंग कटे उसका इतना डिसाइड है। तो कुछ मांगे हैं जो सरकार को किसानों के हित में लागू कर देनी चाहिए, ऐसा मेरा अपना मानना है।
अच्छा अच्छा एमएसपी की बात पिछली बार भी जब किसान आंदोलन कर रहे थे उसमें जो है बात कही गई थी, लेकिन अभी तक जो है लंबा समय गुजर चुका है, नहीं हो पा रही है।
जी।
आखिर सरकार क्या कुछ समझ रही है एमएसपी पर अगर गारंटी बनती है तो फिर खरीदार को नुकसान हो जाएगा या फिर विक्रेता या खरीदार, कैसे इसमें तालमेल बन पाएगा? क्योंकि हर चीज़ का प्रोडक्ट का जो है किसानी का तय करना कितना संभव हो पाएगा ऐसे में?
इसमें सबसे बड़ी बात क्या है, जमींदार ये चाहता है कि आज ही मैं सब कुछ बेच लूँ, उसके बाद महंगाई बढ़ती है, उसकी जो दर है उसी अनाज की दोगुनी तेगुनी हो जाती है।
हम्म, हम्म,
तो सरकार को शुरू से और लगभग छः महीने तक रेट डिसाइड करना चाहिए ताकि किसान को उसका नुकसान ना हो और उसकी फसल की भरपाई हो जाए।
हम्म,
अब उसके बाद स्टोरेज में सामान रखा जाता है, उसका किराया इतना बन जाता है, कई बार तो किसान को अपना माल वहीं पे छोड़ना पड़ता है, रेट उसके डाउन हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो सारी बातें ध्यान में रखते हुए सरकार को किसान के हित में फैसला लेना चाहिए।
हम्म। अच्छा, और भी हैं, आपसे जानना चाहूँगा, एक बार शुभ नाम आप ज़रूर बता दीजिए।
सुरेश शर्मा।
सुरेश शर्मा जी, कैसे देख रहे हैं कि किसानों को आपने बताया कि जो पेंशन थी या जो आपको राशि मिलती थी वो तक बंद हो गई है, आप लगातार चक्कर काट रहे हैं, क्या कुछ इसमें सुविधा मिलनी चाहिए? जिस तरह से सम्मान निधि की आप बात कर रहे हैं, क्या कुछ सरकार जो है प्रचार प्रसार तो कर रही है लेकिन लोगों तक नहीं पहुंच पा रही?
ऐसा है कि सरकार दिखावा दिखावा कर रही है, लागू करती है और लागू हुआ था अतीत में, मुझे भी पेंशन मिलती थी जो अब नहीं मिल रही है।
हम्म,
इन्होंने काट दिया, केवाईसी भी मैंने करा के दी है, लेकिन मेरे जैसे कितने ही हैं जो पेंशन पहले थी किसान निधि इसकी
हम्म। काटने का नहीं पता, बातचीत नहीं हुई, क्यों कटी है?
भाई केवाईसी के लिए इन्होंने बोला था, वो मैंने केवाईसी की हुई है लेकिन नहीं मिली। उसके बाद में बताता कोई है ही नहीं, कोई जिम्मेवारी अधिकारी कर्मचारी नहीं बताता इस बारे में क्या है क्या नहीं है।
हम्म। हम्म।
और इसके अलावा और भी परेशानी है किसानों की, तो दुनिया कई परेशानियां हैं, खाद की, बीज की समय पर नहीं मिलना, और मिलना तो उल्टे पुल्टे सब में ब्लैक बढ़ जाती है और दुखी होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
पैदावार के समय उसको समय पर खरीदते नहीं हैं, उसका दस दिन का पंद्रह दिन का समय देते हैं ये।
अच्छा, और, अच्छा, और भी हमारे साथ भाई हैं, क्या आप कुछ कहना चाहेंगे? एक बार शुभ नाम जरूर बता दीजिए।
मेरा नाम दीपक है।
दीपक जी, क्या कुछ लग रहा है कि किसान की आमदनी दुगनी बात करी गई थी सरकार की कि हम जो है दुगनी आय कर देंगे किसानों की, क्या हो पाई दुगनी आय? और कैसे जब अपना माल अब जब मंडियों में लेकर पहुंचते हैं तो क्या मिल पाता है, उसका अच्छा दाम मिल पाता है, नहीं मिल पाता है?
देखो जी, मेरे हिसाब से तो बिल्कुल नहीं मिल पाता।
हम्म,
जिस हिसाब से देखा जाए कि जब किसान फसल बोता है तो उस टाइम मार्केट में रेट ठीक होते हैं, वो उस हिसाब से उस फसल को बो के और अपनी मार्केट में फसल को देने जाता है तो उसको वो उचित दाम नहीं मिल पाते जो उसको मिलने चाहिए।
हम्म।
उसका कारण या तो ये लगा लो कि उस टाइम रेट ठीक नहीं है या जो भी नहीं है, पर ऐसा होता है कभी कभार कि किसान अपनी फसल को लेके जाता है और उसको वहाँ मंडी में छोड़नी पड़ती है उसको।
हम्म। हम्म।
उसका कारण ये है कि भाई स्टॉक पड़ा है काफ़ी और उसको फिर वो आओ भाव किसी भी रेट में दे के आनी पड़ती है, जिससे किसान को काफ़ी हानि होती है।
हम्म। हम्म। अच्छा, लगता है कि कहीं बिचौलिया ज़्यादा कमाई करने के चक्कर में उसकी फसलों को बहुत सस्ते दामों पर खरीदते हैं और जब उसी फस, किसी चीज़ सब्जी या किसी अनाज को लेने जाते हैं तो आपको ही बहुत महंगा मिलता है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं। ऐसा होता है कि जैसे आड़ती के पास फसल जाती है, वो उस फसल को अपने रेट से किसान से ले लेता है अपने हिसाब से, और उस फसल को फिर स्टॉक करके या कुछ भी लगा लो, उसको फिर अपने दाम से और अपने हिसाब से बेचता है।
हम्म। सब्जियों पर।
उसको तो वो चीज़ मिल जाती है जो वो चाहता है, मगर किसान को वो चीज़ नहीं मिल पाती जिसकी वो जितने लागत लगाता है, पूरा दिन रात बारिश में, आंधी में, तूफ़ान में वो अपना काम करके उस फसल को तीन महीने छः महीने में पूरी करके और उसको मंडी तक पहुंचाता है, उसको वो दाम नहीं मिल पाते जो दाम मिलने चाहिए।
हम्म। नहीं मिल पाता। अच्छा बिल्कुल देखिए अच्छा मैं आपसे जानना चाहूँगा कि सब्जियाँ आज किसानों की नहीं बिक रही हैं, आलू की कीमत लगभग हम देख रहे हैं किसान बता रहे हैं कि दो से तीन रुपए किलो में उसकी खरीद हो रही है, लेकिन बाज़ारों में बीस रुपए किलो आलू है। तो क्या लगता है किसानों की फसल तो जो है उनसे सस्ती ली जाती है, उनकी खर्चा तक नहीं निकलता है तीन तीन छः छः महीने तक फसल।
बीच में बीच में आड़ती वगैरह जो है, बिचौलिए जो है, ये खा जाते हैं, उनका वो होता है।
हम्म हम्म
बाकी किसान को तो बेचारे को बहुत कमी मिलता है, वो तो अपना खेती करके ला के हमारे आगे डाल देगा सामान को, हमने बेचना है।
हम्म हम्म
जो आड़ती है, बिचौलिए है, फिर नीचे फिर रिटेलर है, वो ले जाते हैं।
हम्म लगता है कि उनकी छः छः महीने जो वो फसल उगाते हैं, सब्जी की हो, फ्रूट हो या और भी अनाज हो, उनकी कीमतें नहीं मिल पा रही हैं। इतना साल भर मेहनत करने के बावजूद इतने कम रेट में अगर फसल जाती है।
कई बार बारिश वगैरह आ जाती है, उससे उनकी फसलें ख़राब हो जाती है। कई बार ये होता है कि मजदूर टाइम पे नहीं मिलता तो उनकी फसल ख़राब हो जाती है। तो ये ये बहुत सारे कारण हैं इसके।
हम्म, तो बिल्कुल देखिए ये जो मांगे हैं सरकार से लगातार किसान मांग करते रहते हैं। कानून की बात करूं, जो उनका जो आमदनी दुगनी की बात करें या फिर जो है उनको जो है उनकी जो पेंशन हो, ये तमाम जो चीज़ें हैं किसान अभी भी कहीं ना कहीं इन मांगों को लेकर परेशान है और चाहते हैं कि सरकार जो है किसान जो एक बड़ा एक जो जो देश की जो आय है उसको बढ़ाने का काम करती है और इसी मांगों लेकर किसान लंबे समय से प्रदर्शन कर रहे हैं, अपनी मांगों को लेकर अलग अलग जगहों पर धरने पर भी बैठे हैं, लेकिन सरकार अभी कोई आ, सीधी नज़रों से किसानों की ओर देख नहीं रही है और यही मांगे हैं जो किसान पिछले लंबे समय से अपनी मांगों को लेकर किसानों के सामने जो है सरकार क्या कुछ कर रही है ये अभी किसानों के समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन अभी किसान डटे हुए हैं और इन्हीं मांगों को लेकर लगातार प्रदर्शन हो या आ, सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाने का काम हो, वो लगातार कर रहे हैं। सहयोगी राकेश के साथ Sandeep Goyal, JK24x7 News, Faridabad.